भारत के आध्यात्मिक, धार्मिक तथा सांस्कृतिक इतिहास में शक्तिपीठों का बहुत महत्व है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार जहां जहां भी माता सती की देह के अंग, उनके धारण किए हुए वस्त्र और आभूषण गिरे थे, उन सभी स्थानों पर शक्तिपीठ अस्तित्व में आए। देवी पुराण एवं अन्य पुराणों के अनुसार संपूर्ण भारतीय उपमहाद्वीप में फैले ये सभी इक्यावन शक्तिपीठ अत्यंत पावन तीर्थ कहलाए। अखंड भारत के दौर में माता सती के सभी इक्यावन शक्तिपीठ हमारी पहुंच में थे, लेकिन भारत विभाजन के बाद इसमें से नौ पीठ उन विभाजित हिस्सों में चले गए हैं और इस समय भारत में कुल बयालीस पीठ ही शेष मात्र रह गए हैं। जो नौ पीठ उन विभाजित हिस्सों में चले गए हैं, उनमें से एक पीठ पाकिस्तान में और चार बांग्लादेश में चले गए, जबकि शेष चार पीठों में से एक श्रीलंका में, एक तिब्बत में और दो पीठ नेपाल में है। ऐसे में आज यदि कोई श्रद्धालु उन सभी इक्यावन पीठों के दर्शन करना चाहें तो लगभग असंभव है, लेकिन उन सभी शक्तिपीठों की प्रतिकृति के तौर पर यदि कोई एक ही बार में और एक ही दिन में एक ही स्थान पर दर्शन करना चाहे तो अब उनके लिए यह बहुत ही आसान हो चुका है, क्योंकि गुजरात के श्री आरासुरी अंबाजी माता देवस्थान ट्रस्ट ने उस असंभव को संभव कर दिखाया है। अंबाजी मंदिर का संचालन श्री आरासुरी अंबाजी माता देवस्थान ट्रस्ट की देखरेख में होता है। मंदिर ट्रस्ट के द्वारा यहाँ पर्यटकों और तीर्थयात्रियों की सुविधा के लिए विशेष निवास स्थान, सुरक्षा, स्वच्छता तथा सात्विक भोजन जैसी हर प्रकार की विशेष विश्व स्तरीय व्यवस्था की जाती है। माता अंबाजी का यह शक्तिपीठ तीर्थ इसलिए भी खास है क्योंकि यहाँ इसी गब्बर तीर्थ पर्वत के लगभग तीन किलोमीटर के परिक्रमा पथ के दायरे में उन सभी इक्यावन शक्तिपीठों के प्रतीकात्मक मंदिरों का निर्माण करवाकर उनमें उन्हीं इक्यावन देवियों की प्राण प्रतिष्ठा करवाकर उनके मंदिरों का भी निर्माण करवाया गया है। एक ही स्थान पर ये सभी इक्यावन शक्तिपीठ मंदिर देश और दुनिया के उन सभी वास्तविक शक्तिपीठों को उनके नाम और स्थानों के आधार पर ही प्रतिकृति के रूप में स्थापित किया गया है। श्रद्धालु चाहे तो इनमें से किसी भी मंदिर में उसके अपने स्थानीय विधि विधान और पूजा पद्धति के अनुसार हवन पूजन या अन्य सभी प्रकार की स्थानीय पूजा पद्धतियां उसी मंदिर के विशेष प्रशिक्षित पुजारी के द्वारा करवा सकते हैं। दरअसल एक ही स्थान पर इक्यावन शक्तिपीठों की यह परियोजना श्री आरासुरी अंबाजी माता देवस्थान ट्रस्ट द्वारा कार्यान्वित की गई है। ट्रस्ट के अनुसार यहाँ स्थापित इन सभी इक्यावन शक्तिपीठों में विशेष प्रशिक्षण प्राप्त पुजारियों की व्यवस्था की गई है। इन पुजारियों को उन सभी अलग अलग शक्तिपीठों पर भेजकर वहां की स्थानीय पूजा विधि तथा नियम और मान्यताओं के अनुसार प्रशिक्षण दिलवाया गया है, ताकि यहाँ के प्रत्येक शक्तिपीठ की पूजा उसकी स्थानीय शैली, विधि विधान और नियमों के अनुसार ही की जा सके। हिंदू धर्म के किसी भी तीर्थ स्थल में यह अपनी तरह का पहला और सबसे बड़ा प्रयोग माना गया है। इस प्रयोग के माध्यम से श्री आरासुरी अंबाजी माता देवस्थान ट्रस्ट की इस परियोजना का उद्देश्य उन सभी श्रद्धालुओं की मनोकामनाओं को पूर्ण करना है जो देश और दुनिया के अलग अलग स्थानों पर स्थित अन्य शक्तिपीठ मंदिरों में दर्शन करने के लिए जाने में समर्थ नहीं होते हैं। इसके अलावा अंबाजी मंदिर ट्रस्ट ने मंदिर के पास ही में स्थित चाचर चौक के पश्चिमी दक्षिणी भाग में आम श्रद्धालुओं की सुविधा के लिए एक बड़ी हवनशाला का निर्माण भी करवा दिया है, जिसमें एक मुख्य हवन कुंड और अन्य आठ छोटे हवन कुंड है। इस हवनशाला में होने वाले यज्ञ इन सभी शक्तिपीठों के लिए समान रूप से किया जाता है। तो अगर यह जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो कृपया कमेंट बॉक्स में हमें अपने विचार जरूर बताएं और जाने से पहले वीडियो को लाइक और शेयर भी करते जाएं। और अगर आप इस चैनल पर नए आए तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करने के बाद पास ही में बने बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।